ओके, अब इस क्वेश्चन में क्या गिवन है उसने बोला है कि a certain number of person are living on different floors of a building such that ground floor is numbered 1, floor above it is numbered 2 and so on. ठीक है, उसमें बोला कि कुछ लोग रहते हैं अलग अलग फ्लोर्स पर एक बिल्डिंग में और ग्राउंड फ्लोर का नंबर वन बोला गया, उसके बाद नंबर टू है, इस तरीके से ऊपर जाएगा। ठीक है, कंडीशंस उसने क्या दिया है, उसने बोला है कि B lives two floors above C. ठीक है, कंडीशंस अगर हम लिखें तो बी जो है दो फ्लोर अबव है सी से। ठीक है, उसके बाद D lives four floors away from F. D जो है वो फोर फ्लोर्स अवे है एफ से। ठीक है, मतलब कि इनके बीच में तीन फ्लोर्स होंगे। ठीक है, उसके बाद one person lives between C and F. Okay, C और एफ के बीच में एक पर्सन। अच्छा, अब एक चीज़ को समझो, अगर ये होगा तो मतलब एफ आपके पास यहाँ पर होगा, फिर डी आपके पास वन टू थ्री ऊपर तो हो नहीं सकता है, तो फिर वन टू थ्री डी यहाँ पर आएगा। ठीक है, उसके बाद उसने बोला है कि no one lives between K and D. K और डी के बीच में कोई भी नहीं है। इसका मतलब अगर मैं यहाँ से दो पॉसिबिलिटी बनाना चाहूँ तो आपके पास देखो B dash C dash F one two then K D, एक पॉसिबिलिटी ये हो सकती है। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या कि B dash C dash F dash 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 D and then K, ये दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। उसके बाद उसने बोला कि M lives two floors above P. ठीक है, एम जो है वो दो फ्लोर्स अबव है पी से। Okay, one person lives between E and G and E and H. ठीक है, उसने बोला है कि ई और जी के बीच में एक पर्सन है, फाइन, और ई और एच के बीच में एक पर्सन है। ठीक है, तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है या फिर ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। ठीक है, और उसने क्या बोला है कि also all three of them lives on prime numbered floor. अच्छा, अब एक चीज़ को समझो, अगर ये आपके पास प्राइम नंबर्ड फ्लोर पर रहते हैं, हम एक बात जानते हैं ना कि आपके पास प्राइम नंबर जिनके बीच में एक एक का गैप हो, वो कौन से हैं आपके पास, थ्री फाइव एंड सेवन, यही तो हो सकते हैं ना। इसका मतलब कि एक चीज़ कंफर्म हो गई हमारे पास, अगर मैं फ्लोरिंग के हिसाब से लिखना चाहूँ तो one two three four five six and seven, तो आपके पास दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं क्या, यहाँ पर एच हो, ठीक है, यहाँ पर फाइव पर ई हो एंड देन जी यहाँ पर, एक पॉसिबिलिटी। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या कि ई यहाँ पर है, जी यहाँ पर है और एच यहाँ पर है। ठीक है, ये दो पॉसिबिलिटीज़ हमारे पास बन सकती हैं यहाँ पर। उसके बाद उसने क्या बोला है कि no one lives between G and P. ठीक है, तो जी और पी के बीच में कोई पर्सन नहीं रहता है, मतलब क्या, अगर हम पॉसिबिलिटी के हिसाब से देखें तो देखो आपके पास eight nine ten. एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि पी यहाँ पर हो, इन दैट केस एम यहाँ पर होगा। एक और पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि पी यहाँ पर हो, इन दैट केस एम यहाँ पर होगा। इसमें अगर हम बात करें तो आपके पास जी यहाँ पर है, हो सकता है कि पी यहाँ पर हो और एम यहाँ पर होगा। दूसरी possibility H E G P यहाँ पर है, एम यहाँ पर हो। ठीक है, ये हमारे पास पॉसिबिलिटी बन सकती है। फाइन। उसके बाद उसने क्या बोला है कि F lives five floors away from M. ठीक है, एफ जो है वो फाइव फ्लोर्स अवे है किससे, एम से। तो इसको अगर मैं देखूं, एक चीज़ को समझो, अगर मैं इस पॉसिबिलिटी में बात करूं, एफ यहाँ पर है, फाइव फ्लोर्स अवे मतलब इनके बीच में चार फ्लोर्स होने चाहिए थे, चार फ्लोर्स छोड़कर यहाँ पर तो आपके पास एम आ नहीं सकता है। ठीक है, ऊपर की अगर मैं बात करूँ, चार फ्लोर्स यहाँ पर आपके पास एम क्या यहाँ पर आ सकता है। अगर मैं एम को पुट करता हूँ, इन चारों में देख लो आप पॉसिबिलिटीज़ में कहीं पर भी पुट नहीं हो पाएगा, बिकॉज इसके जस्ट नीचे क्या है, बी है, उसके बाद एक छोड़कर क्या है, सी है। तो यहाँ पर नहीं आ सकता, यहाँ पर नहीं आ सकता, किसी में आपके पास नहीं आ सकता, मतलब ये पॉसिबिलिटी तो रॉन्ग हो गई। ठीक है, ये पॉसिबिलिटी हमारे पास बचती है। इसमें अगर हम देखें तो वन टू थ्री फोर छोड़कर एम यहाँ पर ऊपर आ नहीं सकता है। ठीक है, तो आपके पास वन टू थ्री फोर छोड़कर एम यहीं पर आएगा, है ना। तो अगर मैं इसको बनाना चाहता हूँ, एम आपके पास यहाँ पर है, तो इसको भी डी नहीं बन सकता, ये पॉसिबिलिटी रॉन्ग। सिमिलरली ये पॉसिबिलिटी रॉन्ग, ये दो पॉसिबिलिटी तो हमारे पास रॉन्ग हो गई। ठीक है, आ, इस पॉसिबिलिटी में अगर हम बात करें तो आपके पास अगर एम यहाँ पर है, इसके ऊपर डी, देन के, देन दो छोड़कर एफ, देन एक छोड़कर सी, एक छोड़कर बी। ठीक है, कितना हो गया ये, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen and nineteen. एक पॉसिबिलिटी है। इसमें अगर हम बात करें तो डी, देन के, देन आपके पास दो dash, then F, then dash C, dash B. ठीक है, ये हमारे पास बन गए, दो पॉसिबिलिटीज बन रही है। आगे उसने क्या बोला है कि number of person between B and G are in multiple of three. ठीक है, तो देखो अगर मैं बात करूँ इस पहली वाली पॉसिबिलिटी में बी आपके पास नाइनटीन्थ पर है, ठीक है, जी आपके पास सेवेंथ पर है। इसका मतलब इनके बीच में जो नंबर ऑफ पर्सन होंगे वो कितने होंगे, नाइनटीन माइनस सेवन माइनस वन, और आई कैन से इलेवन। तो ये तो आपके पास थ्री के मल्टीपल में नहीं है। सेकंड पॉसिबिलिटी की अगर मैं बात करता हूँ, बी आपके पास सेवनटीन पर है और जी आपके पास सेवन पर ही है, तो ये माइनस ये माइनस वन और हम करेंगे तो कितना, नाइन। इनके बीच में कितने, नाइन परसेंट है, थ्री के मल्टीपल में, इसका मतलब क्या, ये पॉसिबिलिटी हमारे पास करेक्ट है। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन। चलिए, थैंक यू सो मच।